दोस्तों, rrb ntpc का मामला लगातार तूल पकड़ता जा रहा है और उसी के क्रम में कुछ महत्वपूर्ण नोटिस भी देखने को मिल रहे हैं। rrb ntpc के परिणाम से नाराज छात्र और उसके बाद सीबीटी टू का जारी नोटिफिकेशन से नाराज छात्रों ने गया में रेलवे में यहाँ पर ट्रेन में आग लगाई, ऐसा इन समाचार पत्रों का कहना है। उनका कहना है कि छात्र तीसरे दिन भी उपद्रव करते रहे, लगभग 10 घंटे तक उन्होंने परिचालन को बाधित भी किया और ट्रेनों में आग भी लगाई। इन तस्वीरों में भी दिखाया गया है। वहीं पर प्रयाग स्टेशन पर बवाल में छह पुलिसकर्मी निलंबित किए गए। यह मामला प्रयागराज का है, जो कि 25 जनवरी 2022 को उनके घरों और लॉज में घुसकर छात्रों के साथ पिटाई की गई, जिसके चलते विभाग में जब काफ़ी मामला हाईलाइट हुआ तो उसके बाद उन पुलिसकर्मियों को यहाँ पर निलंबित भी किया है। और यह मामला इतना तूल पकड़ चुका है, सोशल मीडिया पर इतना उजागर हो चुका है कि बिहार और यूपी में विरोध के बाद अब रेलवे ने जो भर्ती परीक्षाएँ फिलहाल उन्हें स्थगित कर दिया है। और स्थगन सोशल मीडिया पर छात्रों के बढ़ते आक्रोश को देखते हुए सरकार ने ये अंतिम निर्णय लिया और इस परीक्षा को स्थगित कर दिया। और इस परीक्षा को स्थगित करते हुए रेलवे ने एक कमेटी भी बनाई और दूसरे चरण की जो परीक्षा थी उसे भी स्थगित किया। कहा गया कि भर्ती प्रक्रिया पर उठे सवालों को हल करने के लिए रेल मंत्री ने यहाँ पर मोर्चा संभाला है। उसके बाद ही ये कमेटी बताई बनाई गई है। ये भी बताया गया कि 4 मार्च तक रिपोर्ट देगी ये कमेटी और चयन प्रक्रिया पर 16 फरवरी तक अभ्यर्थी यहाँ पर अपने जो भी उनकी कमियाँ हैं, जिनको लगता है कि रिजल्ट में कमियाँ हैं, वो अपनी रिपोर्ट दर्ज कर सकते हैं। उसके लिए rrb ntpc ने जो अपना नोटिस जारी किया, हमने अपने चैनल पर बताया है, वहाँ पर एक ईमेल आईडी भी जारी की गई है। उसी ईमेल आईडी पर छात्र अपनी बातों को रख सकते हैं और उसी के आधार पर कमेटी रिपोर्ट तैयार की जाएगी। फिलहाल अब छात्रों को इंतज़ार है चयन बोर्ड के जो ये कमेटी रिपोर्ट है उस पर क्या आएगा, क्या छात्रों का जो बातें हैं, छात्रों की जो बातें कही गई हैं उनको माना जाएगा, उनके हक में परिणाम आएगा क्या नहीं आएगा, ये चीज़ें 4 मार्च के बाद ही स्पष्ट हो पाएंगी। बहुत सारे छात्रों के सवाल थे लगातार कि सर aided junior शिक्षक भर्ती का क्या हो रहा है, ये प्रक्रिया अब कहाँ तक पहुँची है, तो इसी सवाल का जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। हम आपको बता दें, अभी तक जो पीएनपी की प्राथमिकता थी वो प्राथमिकता थी यूपीटीईटी कराना, क्योंकि सरकार के यहाँ पर आदेश भी थे, सरकार लगातार इस पर जो है बहुत ही परेशान थी क्योंकि 28 नवंबर को परीक्षा रद्द हुई थी, जिसके चलते एक चुनौती बन गई थी कि ये जो 23 जनवरी को परीक्षा है इसको अच्छे से पूर्ण कराना ही कराना है, जिसके चलते पीएनपी के जितने भी आला अधिकारी थे वो यूपी टीईटी परीक्षा को लेकर यहाँ पर व्यस्त थे। तो जब भी छात्र जाते थे AIDED JUNIOR शिक्षक भर्ती की बात करने, तो उनके द्वारा यही बताया जाता था कि यूपी टीईटी के बाद ही हम इस पर विचार करेंगे। फिलहाल यूपी टीईटी की परीक्षा संपन्न हो चुकी है और प्राप्त जानकारी के अनुसार AIDED JUNIOR हाई स्कूल की जो प्रक्रिया है, जो उसका पूरा फाइनल परिणाम है, वो बनाकर निदेशालय को भेजा जा सकता है, यानी कि शिक्षा विभाग को। और उसके बाद आगे की जो प्रक्रिया है वो शिक्षा विभाग के हाथ में रहने वाली है कि उस पर क्या अंतिम चयन करेगा, कैसे उस पर छात्रों का सिलेक्शन करेगा, क्या नहीं करेगा, वो यहाँ पर इनके हाथ में रहने वाला है। साथ में हम आपको बता दें, इस समय पीएनपी का एक और भी यहाँ पर मेन मुद्दा है। यूपीटीईटी के बाद मेन मुद्दा उनका ये है अड़सठ हज़ार। जी हाँ, अड़सठ हज़ार जो उनहत्तर हज़ार में से अड़सठ हज़ार सीटें आरक्षण सूची को दी गई आरक्षण सूची के लिए, वो भी पीएनपी का इसके बाद मेन मकसद है। अब यूपीटीईटी के बाद लगातार जो पीएनपी काम करना चाह रही है, यानी एससीईआरटी शिक्षा निदेशालय जितने भी हैं, सभी लोग अड़सठ हज़ार सीटों पर काम करने जा रहे हैं, क्योंकि इस पर भी यहाँ पर सरकार का ही कहना है, सरकार का भी मेन मुद्दा है कि इस भर्ती को कैसे कैसे पूरा किया जाए। लेकिन ये मामला हाई कोर्ट पहुंच चुका है, ठीक है, अपनी सूची के कारण अब मामला हाई कोर्ट में फंसा हुआ है और जिसकी अंतिम सुनवाई आज होनी है 27 जनवरी 2022 को। पिछली सुनवाई में यहाँ पर स्टे लग गया था, लेकिन लास्ट में जब 3:45 पर एजी साहब दोबारा से पहुंचे सरकारी वकील के निवेदन के बाद, तो स्टे तो हट गया। लेकिन आज इस पर अंतिम फैसले आने की पूरी उम्मीद है। ऐसी सूचनाएं भी हैं कि आज इस पर अंतिम सुनवाई होगी और आज ही इस पर फैसला जारी हो जाएगा, क्योंकि सरकार इस पर बहुत ही पूरी तरह से कोशिश कर रही है, जो भी विभाग है, कि इस भर्ती प्रक्रिया को एक सप्ताह के अंदर पूर्ण कर लिया जाए, और इसी के कारण इस पर जो आज अंतिम निर्णय देखने को मिल सकता है। तो सुनवाई के बाद जैसे ही इस भर्ती पर यानी कि 6800 सीटों पर अंतिम निर्णय आएगा, उसकी हम अपडेट अपने चैनल के माध्यम से आपको दे देंगे। तो इस प्रक्रिया में और AIDED JUNIOR में, दोनों में अभी थोड़ा सा यहाँ पर इंतजार करना पड़ेगा। AIDED JUNIOR को हो सकता है कि AIDED JUNIOR को अभी और लेट किया जाए कि जब अड़सठ सौ पूरी कर ली जाए उसके बाद ही इसको प्रक्रिया को आगे बढ़ाया जाए, क्योंकि समस्त विभाग इसमें भी ऐड, चाहे वो एस सी आर टी हो, चाहे पी एन पी हो, चाहे शिक्षा निदेशालय हो, सबका रोल है, कुछ ना कुछ सबका रोल है इन सभी में। तो इस वजह से थोड़ा सा प्रक्रियाएं रुक जाती हैं। और अभी तो केवल यूपीटीईटी की परीक्षा ही हो पाई है। अब आज 27 जनवरी 2022 है और आज यूपीटीईटी 2021 की जो उत्तर कुंजी है वह यहाँ पर जारी होनी है।
उत्तर कुंजी आज 27 जनवरी 2022 को दोपहर के बाद आप कभी भी यहाँ पर इस आधिकारिक वेबसाइट पर आप चेक कर सकते हैं। इस आधिकारिक वेबसाइट को आप नोट कर लीजिए U P D L A dot G O V dot in. इस वेबसाइट पर आप दोपहर के बाद कभी भी अपनी उत्तर कुंजी को डाउनलोड कर सकते हैं और चेक कर सकते हैं। उत्तर कुंजी तो आज इसकी जारी होने जा रही है, लेकिन छात्र उन तीन प्रश्नों को लेकर जो 2017 में फंसे हुए थे, साहित्य में रिपीट मामले को लेकर हाई कोर्ट भी पहुंच चुके हैं। तो कहीं ना कहीं यूपी टीईटी 2021 के परिणाम पर भी यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा समस्याएं देखने को मिल सकती हैं, क्योंकि कमियां पीएनपी की तरफ से हुई हैं, तो उसके चलते यहाँ पर जो है भुगतान कुछ ना कुछ होने को देखने को मिल सकता है। तो उस पर सुनवाई अभी तारीख नहीं डिसाइड हो पा रही है। उम्मीद है कि इस सप्ताह के लास्ट में या अगले सप्ताह में सुनवाई हो सकती है। तो सुनवाई होने के बाद ही निर्धारित हो सकता है कि इसमें और क्या चीज़ें होंगी, कोर्ट क्या इस पर अपना रुख दिखाने वाला है, वो चीज़ें धीरे-धीरे स्पष्ट हो जाएंगी। उम्मीद है कि अगले सप्ताह में सुनवाई संभवतः हो पाएगी। फिलहाल आज उत्तर कुंजी जारी होगी, जैसे ही जारी होगी उसकी हम अलग से वीडियो के माध्यम से जानकारी देंगे, आप चैनल पर जुड़ जाएं उसके लिए। वहीं पर छात्रों के लगातार ये भी अपडेट थे, ये भी कमेंट्स थे कि सर यूपी tgt pgt जो विज्ञापन है उस पर क्या अपडेट है। तो देखिए, ये tgt pgt शिक्षक भर्ती का विज्ञापन पर चयन बोर्ड काम कर रहा है, लेकिन उससे पहले जो हाई कोर्ट का आदेश है 2013 प्रधानाचार्य भर्ती, जो कि 31 जनवरी 2000 पूर्ण करने के निर्देश दिए गए हैं। फिलहाल चयन बोर्ड तय समय पर उस भर्ती को नहीं पूर्ण कर पा रहा है, जिसके लिए उसने एक लेटर लिख के हाई कोर्ट को लिखा भी है कि सर हम इस भर्ती को तय समय पर नहीं पूर्ण कर पाएंगे, हमें 10 दिन का समय और दिया जाए। फिलहाल हाई कोर्ट की तरफ से अभी इस पर कोई भी जवाब देखने को नहीं मिला है। तो जो प्राथमिकता है वो 2013 की प्रधानाचार्य भर्ती है और इसके पूर्ण होने के बाद tgt pgt भर्ती शुरू हो सकती है, लेकिन उससे पहले जो 1000 समायोजन है वो पूर्ण होगा, उसके बाद जो पद बचेंगे उस पर नई tgt pgt शिक्षक भर्ती जारी होगी। लेकिन अभी कुछ छात्र चयन बोर्ड गए थे, सचिव से मिले थे, तो उनकी एक नई मांग और है। मांग ये है कि समायोजन के बाद एक दोबारा से अधियाचन मांग लिया जाए समस्त डीआईओ से, तो अब तक जो रिक्त पद होंगे उनको भी इसी नई tgt pgt में जोड़ लिया जाए, जिससे पदों की संख्या बढ़ जाएगी। साथ में जो 22,000 के आसपास तदर्थ शिक्षक हैं उनकी भी सीटों को इसी में जोड़ लिया जाए, ताकि और भी सीटें बढ़ जाएंगी और छात्र ज़्यादा से ज़्यादा सेलेक्ट हो पाएंगे। तो इन दो मांगों को लेकर छात्र गए थे, उन्होंने ज्ञापन भी दिया है। फिलहाल, अ, 2013 प्रधानाचार्य भर्ती के बाद tgt pgt नई भर्ती पर जो कार्य है वो चयन बोर्ड शुरू करेगा, ऐसी सूचना है। तो लगभग लगभग आचार संहिता समाप्त हो जाएगी, यानी चुनाव समाप्त हो जाएगा, उसके बाद ही आपको नई tgt pgt शिक्षक भर्ती देखने को मिल पाएगी। वहीं पर छात्रों के ये भी एक सवाल है कि जो 22,000 सीटें थीं, ठीक है, अड़सठ पाँच सौ की, उनका क्या हुआ? तो देखिए 22,000 सीटों में से 6800 सीटें तो यहाँ पर आरक्षण सूची को दे दी गई हैं, लेकिन जो सीटें यहाँ पर लगभग बची हैं, ठीक है, सत्रह अठारह हज़ार, उन सीटों को जो है छात्र मांग कर रहे थे कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ में जो कि उनकी थी उसी में दोबारा से जोड़ दिया जाए। तो कहीं ना कहीं सरकार इस पर विचार भी कर रही है और छात्रों ने मांग करने के साथ, ज्ञापन देने के साथ हाई कोर्ट में एक नया केस और फाइल कर दिया है। जी हाँ, इन सीटों को अड़सठ हज़ार पाँच सौ में जोड़ने के लिए और तीस तैंतीस कट ऑफ पर भर्ती को शुरू करने के लिए एक और केस फाइल कर दिया है। फिलहाल अभी इस पर सुनवाई की तारीख डिसाइड नहीं हुई है, उसकी भी जानकारी हम आपको जरूर दे देंगे। तो सरकार इस पर विचार कर सकती है, क्योंकि अब नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती तो आ नहीं पाएगी, वो चुनाव के बाद ही आ पाएगी। तो ऐसे में अड़सठ पाँच सौ में इन सीटों को जोड़कर तीस तैंतीस कट ऑफ डाउन करके भर्ती करने पर विचार करने के लिए सरकार को छात्र ज्ञापन दे रहे हैं। फिलहाल अधिकारियों का इस पर अभी कोई भी यहाँ पर आधिकारिक बयान नहीं जारी हुआ है कि वो ऐसा कुछ करने वाले हैं, क्योंकि वो अभी यूपीटीईटी में aided junior 6800 चयन सूची ऐसी भर्तियों में फंसे हुए हैं। जब तक इन भर्तियों की समस्याएं सॉल्व नहीं होती हैं, प्रक्रियाएं, अन्य जो प्रक्रियाएं हैं वो आगे नहीं बढ़ने वाली हैं। तो ये कुछ महत्वपूर्ण सूचनाएं थी और, और कोई जानकारी अगर आपको चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, आपको उसकी भी अपडेट दे दी जाएगी। और ऐसी ही latest update के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें।